हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, आपको पता है कि सिक्सटी नाइन्थ का मेंस एग्जाम चल रहा था, जिसमें आपका Hindi qualifying G S one, G S two और निबंध का पेपर हो चुका है। अब यहाँ पे ऑप्शनल का पेपर बचा हुआ था, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे BPSC ने आज नोटिस जारी कर दिया है। और सेवेंटीन BPSC भी जो अभ्यर्थी हैं वो बिल्कुल तैयार रहेंगे अपना, क्योंकि जो BPSC एग्ज़ाम तय करता है डेट, उस पर एकदम हंड्रेड परसेंट अपना काम पूरा करता है BPSC. तो ज़्यादा समय नहीं है आपके पास, ज़्यादा समय सोचेंगे तो वो बहुत जल्दी निकल जाएगा आपका तीस सितंबर। तो तैयारी अच्छे से करेंगे। यहाँ पे उनहत्तरवीं का जो शेड्यूल है एग्ज़ाम का हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें आपका बीस तारीख से इक्कीस तारीख तक डेट शेड्यूल किया गया है और ये ऑप्शनल सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होने वाला है। जैसे कि बीस जनवरी को यहाँ पे देखेंगे तो प्रथम पाली साढ़े नौ बजे से ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक है आपका, जिसमें एकीकृत उनहत्तरवीं का जो ऑप्शनल होगा। चूँकि आपको पता है कि अब सीसी जो होगा यानी इकहत्तरवीं एकीकृत जो यहाँ पे उनहत्तरवीं का एग्जामिनेशन है, चाहे आगे आने वाला कोई भी हो, अड़सठवीं में भी ऑप्शनल ये आपका एम सी क्यू होता है। चूँकि अब ये आपका एम सी क्यू पेपर है तो केवल क्वालिफाइंग इन नेचर है। आ, उसमें अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग मार्क्स लाना है। जैसे जनरल में फोर्टी परसेंट लाना है और बीसी को थर्टी सिक्स पॉइंट समथिंग लाना है, और इसी तरह से अन्य कैटेगरी को एक दो परसेंट का कम होता है स्कूल। जो दूसरा पेपर है यहाँ पे आपका बीस तारीख को ही, ये द्वितीय पाली में दो बजे से अपराह्न पाँच बजे तक होगा और ये बाल विकास परियोजना पदाधिकारी का जो आप कोई ऐच्छिक सब्जेक्ट लिए होंगे उसका एग्जामिनेशन होगा। इक्कीस जनवरी को यहाँ पे प्रथम पाली में आपका समय वही है साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक। जो वित्तीय प्रशासनिक पदाधिकारी हैं उससे संबंधित कोई एक सब्जेक्ट आप जो ऑप्शनल लिए होंगे उसका एग्जामिनेशन होगा, जिसमें आपको मैथ था, अर्थमेटिक्स था, जिसमें मैथ था आपका, स्टैटिस्टिक्स था और इकोनॉमिक्स था। और इक्कीस को ही यहाँ पे द्वितीय पाली में जो दो से पाँच बजे तक होगा आपका, जो पुलिस उपाधीक्षक तकनीकी परिचालन से संबंधित एक विषय होगा। तो इसका प्रवेश पत्र जो है आपका तेरह जनवरी को उपलब्ध रहेगा, तो आप लोग इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। नया एडमिट कार्ड इसका लिए आपको ऑप्शनल के लिए अलग से डाउनलोड करना होगा और तब तो आप एग्जामिनेशन में शामिल हो पाएंगे। तो आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप जाके एग्जाम में अच्छा करें अपना, और यहाँ फाइनल सिलेक्शन में भी आपका नाम हो। तो मिलते हैं फिर नए अपडेट में, चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद।